Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम अपना टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं Active और Passive Voices. वॉइसेस क्या होती हैं, कौन कौन से वॉइसेस हैं और इनके बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली कोई भी न्यू वीडियो की अपडेट हो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो गाइस आज बात करेंगे हम वॉइसेस की, Active और Passive Voices की। देखिए वॉइसेस में आपकी एक तो Active, दूसरी आपकी पैसिव, ठीक है। Active वॉइस कौन सी होती है सर? Active Voices होगी जैसे कि हमने कोई टेंसेस पढ़े, ठीक है, जैसे राम राइट्स अ लेटर, ठीक है, Ram writes a letter, Ram एक खत लिखता है, ठीक है। ये आपका हो गया, अ, ये आपका क्या हो गया, ये आपका एक Active हो गया, Active सेंटेंस हो गया। क्लियर है यहाँ तक? Ram writes a letter is a active sentence. Ram is what? Ram is subject. Ram क्या है यहाँ पे? राम सब्जेक्ट है। तो राइट्स क्या है? राइट यहाँ पे वर्ब है, ठीक है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ यहाँ पे ई एस लग रहा है, ठीक है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। और उसके बाद क्या है? और उसके बाद ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ऑब्जेक्ट क्या है? जो कि लेटर है, ठीक है। अब क्या होता है, अब यहाँ से ध्यान पे समझिए, Passive वॉइस में क्या हो जाता है कि जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट होता है ना, ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ पे Active नहीं होता, सॉरी यहाँ पे ऑब्जेक्ट Active होता है और सब्जेक्ट यहाँ पे आपका Active नहीं होगा। यहाँ पे देखिए subject is active but which object is active, ठीक है। वो किस तरह से होता है वो आपको मैं अभी बता देता हूँ, ठीक है। अब अगर हम इसको करना चाहें कि इसको पैसिव में कन्वर्ट करेंगे तो how to write this. सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट आना है आपका, ठीक है, उसके बाद, ठीक है, फिर उसके बाद आपका आना है हेल्पिंग वर्ब आता है आपका, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब है। उसके बाद आता है आपका वर्ब की third form plus by plus subject, ठीक है। इस तरह से ये चीज़ बनेगी। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ अभी यहाँ पे सेंटेंस पूरा बना के, राम राइट्स ए लेटर, इसको हम, इसका ऑब्जेक्टिव कैसे बनेगा, हम्म, यहाँ पे देखिए, इसी को मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर देता हूँ। र यहाँ पे ओ है, ऑब्जेक्टिव यानी ऑब्जेक्टिव पहले आएगा आपका, अ लेटर, लेटर आपका यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब क्या आएगा, लेटर है, a letter is, is written written by by Ram, ठीक है, राम। एक यहाँ पे बोल रहा है कि राम लेटर लिखता है, और इसमें क्या इंग्लिश हिंदी बन रही है इसकी, एक लेटर राम द्वारा लिखा जाता है, यहाँ पे जाता है, जाना जाता है, कुछ ऐसे बनते। कभी आपने देखा है कि इजी के साथ आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हो? एक बेस्ट आइडिया होता है कि हम सेंटेंस की पहचान कर सकते हैं। इसके साथ इज़ आपका क्या बताता है, एक करंट सिचुएशन बताता है या फिर प्रेजेंट, ठीक है ना। Is written, रिटर्न नहीं होता सर, राइटिंग होता है, इज़ राइटिंग. तो आपको यहाँ पे भी इज़ रिटर्न या बाय वगैरह दिखेगा तो आप उसको समझाना कि ये एक पैसिव सेंटेंस है, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। अब ये कुछ भी नहीं था, मैंने जस्ट आपको समझाया, बट ये चेंजेस किस तरह से आती हैं वो भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। अब यहाँ पे देखिए आप, Mohan writes a letter, simple सी बात है, a letter is written by Mohan, ये जैसा कि मैंने आपको बता दिया। इसको पैसिव में किस तरह से कन्वर्ट होता है, पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट के पहले बाय यूज़ होता है, ये मैंने आपको बता दिया। और पैसिव सेंटेंस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, याद रखना। वर्ब की कौन सी फॉर्म यहाँ पे यूज़ होती है, वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, ठीक है। पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, ना फर्स्ट फॉर्म, ना सेकंड, ना आईएनजी, ना फिर थर्ड फॉर्म। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे Active वॉइस में क्या होता है, सब्जेक्ट होता है पहले और ऑब्जेक्ट बाद में होता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट पहले होगा, सब्जेक्ट बाद में होगा, ठीक है। A new object is which before use by, ये तो हमने देख लिया सर। अब यहाँ पे देखिए कुछ हमारे पर्सनल नाउन्स होते हैं, ठीक है, कुछ हमारे पर्सनल नाउन्स होते हैं जैसे I, you, she, they, we, he, it, who. जब ये चीज़ें हमारी ऑब्जेक्ट में यूज़ होगी तो वो किस तरह से चेंज हो जाएंगी। आई का मी हो जाता है, यू का यू रहता है, शी का हर, दे का दैम हो जाएगा, और वी का अस हो जाएगा, ही हिम हो जाएगा, इट का इट ही रहेगा, हु का होम हो जाएगा। याद रखना इस चीज़ को, इसको नोट कर लो। आई का मी हो जाता है और यू का यू ही रहेगा, शी का हर हो जाएगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे दूं, हम्म, he play, he play cricket, cricket ऐसे लगा दो यहाँ पे, ठीक है, simple sentence, he plays cricket, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट यहाँ पे ही है, ठीक है, सब्जेक्ट यहाँ पे ही है। जब हमारा सब्जेक्ट ये एक ऑब्जेक्ट की तरह यूज़ होगा देन इसको हम चेंज कर देंगे, ठीक है, बाद में देखते हैं। प्लेस आपका आ गया, वर्ब आ गया, ठीक है, subject plus verb plus cricket गया आपका ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ऑब्जेक्ट आ गया। उसके बाद क्या होगा, हाँ, उसके बाद क्या होगा आपका, जैसे मैंने बताया कि ही प्लेस क्रिकेट, ठीक है, ही प्ले क्रिकेट। अब मैं बा-, बात करूंगा, सबसे पहले आपका ऑब्जेक्ट आएगा cricket, cricket is played, played by him, ठीक है। यहाँ पे हिम कैसे आया, क्योंकि ये पैसिव में जब चला जाता है सेंटेंस तो ही का हिम बन जाता है और वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म लगती है और हेल्पिंग वर्ब भी लगता है, ठीक है, इज लगेगा, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। अब क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट सेंटेंस होते हैं। अब सिंपल प्रेजेंट में क्या होता है, सिंपल प्रेजेंट में मैंने बताया कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है और ऑब्जेक्ट होता है। उसके में क्या चेंजेस आ सकती हैं, उसमें आपका सर ये रहता है कि अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो इज़ लगेगा, अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो आर लगेगा, आई है तो I am लगेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ वाई के साथ हमेशा सब्जेक्ट यूज़ होगा, ठीक है। और उसके बाद सिंपल पास्ट, इस चीज़ को नोट नहीं करना अभी, मैं आपको नेक्स्ट दिखाता हूँ, वहाँ पे चार्ट है मेरा पूरा पड़ा हुआ है, उस चीज़ को आप देख लीजिए। हाँ, यहाँ पे देख लीजिए, पुलिस अरेस्टेड हिम, पुलिस ने उसको अरेस्ट कर लिया, ठीक है, पुलिस अरेस्टेड हिम, हिम है तो ही आ जाएगा पैसिव में, सॉरी ये पैसिव में दिया है, ठीक है, ठीक है, वाई दिया था इधर Active में, ये उल्टा किया है इन्होंने, he was arrested by police, उसको पुलिस द्वारा अरेस्ट किया जाए, पुलिस अरेस्टेड हिम, उसको पुलिस ने अरेस्ट किया, ठीक है। इसको छोड़िए आप, इसमें थोड़ी प्रॉब्लम होगी। सबसे पहले आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, ठीक है, इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो। देखो प्रेजेंट इंडेफिनेट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो भी लगता है बी प्लस, ठीक है ना, पास्ट में फ्यूचर में she will के साथ क्या क्या लगेगा ये देख सकते हो आप। फिर इसके आगे बहुत सारे सेंटेंस होते हैं, अफर्मेटिव होता है, इंटरोगेटिव होता है, नेगेटिव होता है, इंटरोगेटिव नेगेटिव होता है। तो इस तरह से सेंटेंस में आप देख सकते हो। इस चार्ट के अकॉर्डिंग आप, अगर आपके दिमाग में ये चार्ट है तो आप, आप पहले अपने टेंस की पहचान करनी है कि टेंस कौन सा है, उस तरह से आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो I hope यहाँ तक बेसिक आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर बेसिक क्लियर हो गया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना कि सर बेसिक क्लियर हो गया है, और प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन ज़रूर लाए हमारे लिए। तो प्रैक्टिस के लिए हम आपके लिए हमेशा क्वेश्चन लाएंगे। आई ईट ए मैंगो, ठीक है, ठीक है, I eat a mango, active में इसको पैसिव बनाने के लिए क्या करेंगे, a mango, mango is eaten by by me, एक मैंगो को मेरे द्वारा खाया जाता है, ठीक है। इसका Passive voice ये बनेगा, a mango is eaten by me. देख लिया आपने जी सर, ठीक है। और यहाँ पे ही सेल्स वॉच, ठीक है, ही सेल्स वॉच, तो इसका क्या आएगा, watches are sold by him, ये होगा, watches are sold by him, ठीक है। उसके बाद है you do not tell a lie, ठीक है, you do not tell a lie, इसका आपने मुझे do not बोल रहा है तो आपने इसका मुझे बताना है, ठीक है, कमेंट करके इसका आंसर क्या आएगा। नेगेटिव है, you do not tell a lie, तो आप इतना याद रखना कि यहाँ पे डू नहीं आएगा, पैसिव में आपका डू नहीं आएगा, वहाँ पे सिर्फ आपका नॉट लगेगा, ठीक है, ठीक है। सो ओके गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही रखूँगा, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में Active और Passive की विद प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ, ठीक है।